हेलो आल आज जो हम टॉपिक डिसकस करने वाले है वो है इस्टन इकनोमिक फोरम 2021 इस टॉपिक इस टॉपिक के बारे में डिटेल में डिसकस करते हैं प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मोदी डिलिवर्ड अ वीडियो अड्रेस दूरिं दे प्लिनेरी सेशन ओफ दॉपिक इस्टन इकनोमिक फोरम हेल्ड इन रश्या रिसेंटली हेल्ड हुआ वैल्लिवर्स्टॉक में रश्या में ये हुआ रिसेंटली हेल्ड हुआ इसके बारे में तुरह और डिटेल में डेखते हैं कि यह जो फोरम है तो रश्या का ये बेसिक आइडिया है रश्या का फोरम है जो रश्या फोरम है उसमें एश्या पैसिफिक रिजन से ये एकनोमिक डेवलोपेंट बढ़ाने के लिए ये फोरम को एस्टैबलिश किया गया है ये हर साल वेल्डिवर्ट पॉस्टॉक में रश्या में इसका सेशन होता है तो ये एक तरीके से रश्या और एश्या पैसिफिक रिजन को एकनोमिक इंटिगरेशन के लिए हल्प करता है तो यह ही है एक प्लाटफॉर्म है जहां पे प्लिटिकल एकनोमिक और कुल्चरल टाइस आप जादा स्ट्रॉंग कर रहे हो तो बेसिकली रश्या का ये फोरम है तो पार्टिसिपेंट्स अगर आप देखेंगे तो अगर आप में प्लेयर देखेंगे तो रश्या के ऑल्मुस्ट चाइना के बॉर्डर के पास है इरान, अफगानिस्तान, इंडिया ये सारे देश इसमें involved हैं जो ये हर साल मिलते हैं और पॉलिटिकल एकनोमिक और कुल्चरल टाइस को स्ट्रॉंग करते हैं तो रश्या का जादा से जादा एरिया में आता है तो काफी नैचरली रिसोर्से है इस एरिया में इसलिए रश्या जादा एकनोमिक कोपरेशन चाहता है तो काफी रिसोर्से हैं, कोल है, है, है रिसोर्से हैं फोरेश्ट फोरेश्ट पार्ट में जादा तर नाचरल रिसोर्से नहीं है अभी इंडिया का इंट्रेश्ट इस फोरम में going beyond the Benhomi and historical ties India is also key customer of the Russia's arms industry देखे इस्राइल और रश्या इन दोनों से हम सबसे ज़्यादा defense हमारे agreement है सबसे ज़्यादा arms and ammunition हम इन दो देशे से लेते हैं तो Russia is one of them In March, India entered into a joint venture with Russia to manufacture the legendary Kalinowski assault rifle in India तो हमने उनके साथ joint venture किया for this rifles 2018 में Russia sold S-400 advanced air defense system to India तो defense ties आप देख सकते हैं काफी तगड़े हैं Russia के साथ India is interested in expanding the level of trade between the two countries हम Russia के साथ सिर्फ arms and ammunition नहीं बट उसके आलावा बाकी चीजों के साथ भी हम उनके साथ collaborate करना चाहते है An area of special interest for India is the exploration of hydrocarbon reserves along the coast of Russia's forest क्योंकि hydrocarbon reserves को अगर हम explore करेंगे तो हमारे energy security के लिए बहुत help होगी So that was the topic guys अगर आप GS, sociology और current affairs के offline या online batches में अगर आप interested है तो आप definitely मुझा approach कर सकते हैं Offline batches पूने में होंगे address कहा है मेरा contact number दिया हुआ है मैं सारे details, fee structure सब आपको contact पे बता दूँगा Those who are interested, they can definitely join So thank you so much for listening to the video Up till the next video, I am Aditya Kidari Signing out, thank you Subscribe to channel and press the bell icon Never miss an update From Aditya Kidari Monishar